Hey guys welcome to my channel once again so आज हम बात करेंगे cyber security डोमेन के बारे में। सो cyber security डोमेन में कितने सारे डोमेन होते हैं, क्या होता है हैकिंग क्या होता है ethical hacking white hat black hat hacker grey hat hacker इसकी सारे बस में थोड़ा ब्रीफ में जानेंगे। सो cyber security डोमेन में बेसिकली ये कि किस लिए नेसेसरी होता है? So cyber security domain basically security आपका जो नेटवर्क एसेट हो गया, आपका कंपनी हो गया ऑर्गेनाइजेशन हो गया नेम फ्रेम को बचाने के लिए ये और हैकर से जो भी ब्लैक हैट हैकर होते हैं या जो भी लीगली चीज़ करते हैं, उन लोग से कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन को बचाने के लिए बेसिकली cyber security डोमेन आया है। सो cyber security डोमेन में कितने सारे कैटेगरी है? जैसे कि आप मान लो web application pen testing, network pen testing, Android iOS pen testing है, क्लाउड सिक्योरिटी है, उसमें डेवऑप्स भी है, पैचिंग है, पैचिंग मैनेजमेंट, और उसमें गवर्नेंस रिस्क कॉम्प्लायंस आता है, ऑडिट आता है, ये सब कैटेगरी है, ये आपको बाद में पता चलेगा क्या क्या है। सो वेब एप्लीकेशन में बेसिकली मान लो कोई भी एप्लीकेशन हो तो इसको उसका जो सिक्योरिटी फ्लॉस है, मान लो कोई आउटडेटेड वर्जन है या उसमें सिक्योरिटी हेडर कुछ मिसिंग है, उसमें कुछ क्रिटिकल वल्नरेबिलिटी जो एक्सप्लॉइट करके उसका डाटाबेस को डंप कर पा रहा है, उसको डाटा को रिट्रीव कर पा रहा है जेन अटैकर, कुछ हार्ड कोडेड सीक्रेट जा रहा है टेक रिस्पॉन्स पे आ रहा है, या उसका वर्जन पता चल रहा है कि ये वर्जन यूज़ कर रहे हैं और उसके बेसिक पे जो भी ब्लैक अटैकर होता है वो अटैक कर सकता है। तो ये सब कुछ फॉर्मेलिटी लाइक रहता है ज़्यादातर। तो इसको टेस्ट करते हैं as a white hat hacker. So white hatter white hat hacker बनने के लिए आपको सर्टिफाइड होना पड़ेगा और लाइसेंस आपको मिलना चाहिए। सो, जैसे कि इसी काउंसिल आपका ईलर्न सिक्योरिटी, ऑफेंसिव सिक्योरिटी, ये सब बड़ा world wide like famous certification जो भी इस फील्ड में आना चाहते हैं उन लोग से लाइक कर पाएंगे आप। ये सारे वेबसाइट को आप रिसर्च करना, इसी काउंसिल इसी काउंसिल ऑफेंसिव सिक्योरिटी और आपका ईलर्न सिक्योरिटी, ये आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेगा। तो इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। तो where is the research? So research आपको मिल जाएगा I N E dot com में, I N E. तो इसमें आप जाकर कोई भी प्रोफेशन को चूज़ कर सकते हो और पढ़ सकते हो, और इसके रिगार्डिंग वो कंप्लीट हो जाने के बाद कोर्स कोई भी सर्टिफिकेशन आप ये जो मैंने बताया जैसे ईलर्न सिक्योरिटी, वो ऑफेंसिव सिक्योरिटी और आपका इसी काउंसिल, यहाँ से आप सर्टिफिकेट पा सकते हो। तो कौन सा सर्टिफिकेट करें, बहुत सारे सर्टिफिकेशन अवेलेबल है।
सो उसमें भी कैटेगराइज है, जैसे कि डिजिटल फोरेंसिक हो गया, थर्ड थ्रेट हंटिंग हो गया, या आप वेब एप्लीकेशन सिक्योरिटी के लिए चाहते हो, नेटवर्क पेन टेस्टिंग के लिए चाहते हो, कैटेगराइज होता है। तो सी एच चाहते हो, एल पी टी चाहते हो, सी एच क्या होता है? सर्टिफाइड एथिकल हैकर, जो कि कोई भी हैकर के लिए इनिशियल स्टेज पे एंट्री लेवल जो सर्टिफिकेशन करते हैं लोग, वो सी ई एच है, जो कि सर्टिफाइड एथिकल हैकर इसी काउंसिल प्रोवाइड करता है। उससे भी और भी अच्छा है L P T, licence pen tester, licence pen tester बन, बनते हैं इसी का लाइक बन सकते हो इसी काउंसिल से। उसमें भी और भी कैटेगराइज है, सीसा आपका C chief incident response, SOC analyst, बहुत सारे डोमेन है ऐसा। तो आप इसको रिसर्च ज़रूर कीजिए और ये जो ईवन मैंने बताया है उसको ज़रूर रिसर्च कीजिए, इसको इंफॉर्मेशन और भी ज़्यादा मिलेगा आपको। इसके साथ साथ आप मान लो पैचिंग मैनेजमेंट, इसको कैसे करेंगे, तो मान लो आपको टेक्नोलॉजी इतना भी पता नहीं है, तो कुछ ऑटोमेशन टूल भी अवेलेबल है मार्केट में, नेसस हो गया, क्वाल्सगार्ड हो गया, ये ऑटोमेशन टूल है जो कि आपको वल्नरेबिलिटी फाइंड करके देगा, फेच करके देगा, आपका नेटवर्क को पूरा स्कैन करेगा और उसमें जो भी वल्नरेबिलिटी मिलेगा आपको देगा। आपका काम है उसको पेच करना। तो मान लो किसी का वर्जन है, किसी का सर्टिफिकेशन है, वो एक्सपायर होने वाला है, तो आपको नेसस टूल बताएगा कि इसको आप कैसे अपडेट कर सकते हो। तो इसमें प्लगइन आउटपुट पे आपको सोल्यूशन दिखाएगा। तो इसी की बेसिक पे आप अपना क्लाइंट को बोल सकते हो कि ये पेज आप करना पड़ेगा, नहीं तो उसका केबी नंबर मिलेगा। केबी को माइक्रोसॉफ्ट कैटलॉग पे जाके अपडेट करके उसका लेटेस्ट वाला जो केबी रहेगा वो पुट करना सर्च पे, और उसमें जो भी लेटेस्ट वाला पेज रहेगा उसको डाउनलोड करना और वो एप्लीकेशन में इम्प्लीमेंट करना, ये बेसिकली काम होता है। सो, मैंने तो थोड़ा ओवरव्यू बता रहा हूँ, ये शायद आपको इन्फॉर्मेशन कुछ कुछ तो कुछ तो आइडिया आ जाएगा। तो इसमें रिसर्च का करना, उसके बाद ही आगे बढ़ना आपको आपको। और ऑफेंसिव सिक्योरिटी में बहुत सारे सर्टिफिकेशन है, जैसे कि ओ एस सी पी हो गया, वो इनिशियल पे offensive security certified professional, O S C P, उसके बाद थोड़ा पेन टेस्टर का लाइक एडवांस लेवल, उसके साथ साथ O C D exploit development जो कि all about memory like memory corruption attack और something, O S C D offensive security exploit development, आप जरूर रिसर्च कीजिए आपने खुद। उसके साथ साथ उसमें ओ सी ओ एस डी आ गया फॉर अगर आप सॉक एनालिस्ट बनना चाहते हो और डिफेंसिव में आना चाहते हो तो सॉक एनालिस्ट बनने के लिए ओ एस डी है, ऑफेंसिव सिक्योरिटी डिफेंस एसोसिएट, शायद I think associate O S D A. और these are the some certification, so आप इसे जरूर कीजिए। उसके साथ साथ अगर आप वेब एप्लीकेशन में ही आपका करियर बनना चाहते हो, so eLearn security E W P T, जो कि eLearn security web application penetration tester, और उसमें भी एडवांस लेवल है, बेसिक लेवल है, जैसे एक्सट्रीम और बिगिनर लेवल के लिए W P T X version one two ऐसा रहता है। उसके साथ साथ E C P P T V two, eLearn security certified professional pen tester version two, जो कि आपको इनिशियल लेवल पे as a pen tester certified certification देगा।
उसके साथ साथ इसी काउंसिल का L P T licence pen tester, ये जो कि थोड़ा एडवांस है, C P N E C P E N T भी बोलते हैं, सर्टिफाइड पेन टेस्टर भी बोलते हैं C P N E T, ये सब सर्टिफिकेशन कर सकते हो आप। ज़रूर इसको रिसर्च कीजिए, आपको खुद इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो मैं कुछ यू आर एल ही बता रहा हूँ, वो आपको बाद में यूज आएगा। उसके साथ साथ आ, कुछ एडवांस टूल जैसे वायरस टोटल, जो कि बहुत इफेक्टिव टूल है, जो कि cyber security डोमेन में बहुत आ, हर कि, हर किसी डोमेन पे काम करता है। जैसे कि मालवेयर में हो गया, पी में हो गया, सॉक में हो गया, हर कोई फाइल, हर कोई यूआरएल को डिटेक्ट करने के लिए, सब डोमेन फाइंड करने के लिए, आईपी को लाइक मालिशियस फाइल को चेक करने के लिए, ये सब वायरस टोटल यूज़ करते हैं। उसके साथ साथ आ, कुछ टूल हो गया जैसे कि मान लो हाइब्रिड ब्राउजलिंग, ब्राउज़र लिंक, ये सब सब कुछ टूल है जो भी डिफेंस में काम आता है। सो आपको इसको भी बारे में भी थोड़ा हैंड्स ऑन रहना चाहिए, वायरस टोटल ऑल अबाउट। उसके साथ साथ ये डोमेन में आने के लिए सीधा रास्ता ये है कि कोई भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख लो, Java, Python, JavaScript, H T M L, सारे का प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का एक ही कॉन्सेप्ट है, बस उसमें थोड़ा सिंटैक्स में अलग अलग थोड़ा सा चेंजेस होता है। बाकी एक प्रोग्रामिंग भी अगर आपको आता है तो it will fine. उसके साथ साथ network, how it work, what are the ports, how it works and netting, these are the some technology you people are learn for the doing uh, network pen. Uh, if you trying to find a job about, all about network pen testing, then it's fine. और मैं एंड्रॉयड मोबाइल के लिए मैं आपको बोलूँगा कि E M A P T, जो कि eLearn security mobile application pen tester eLearn security देता है, वो ज़रूर सर्टिफिकेशन करना। उसके साथ पढ़ने के लिए I N E का मैंने ऑलरेडी बता दिया है, I N E से आप कोई भी चीज़ों को पढ़ सकते हो। उसके बाद ये जो कुछ सर्टिफिकेशन डोमेन मैंने बताया वो वहाँ से कर सकते हो। ई एम ए पी टी में आपका eLearn security mobile application pen test होता है और उसके साथ उसमें थ्रेट हंटिंग प्रोफेशनल के भी आता है, E T E C T P H two, तो ये इसको सर्टिफाइड थ्रेट हंटिंग प्रोफेशनल। उसके साथ मालवेयर का भी रहता है, मालवेयर एनालिसिस के लिए, गवर्नेंस रिस्क कॉम्प्लायंस के लिए भी रहता है। तो इसके बहुत सारे डोमेन हैं, तो आप कोई भी एक डोमेन चूज कर सकते हो। डिजिटल फॉरेंसिक में भी आप जा सकते हो, उसमें भी आता है D F R. So eLearn security also be good for you. So eLearn security dot com जाके आप रिसर्च करना, उसमें कौन सा सर्टिफिकेशन क्या करना पड़ता है, क्या उसका प्रोसेस, हर किस हर कुछ हर कोई कोर्स सर्टिफिकेशन के लिए चार सौ डॉलर देता है, लेकिन वो सिर्फ सर्टिफिकेशन एग्जाम अटेम्प्ट के लिए आपको पढ़ना अलग है। और ख़ुद का भी कुछ रिसर्च कर लीजिए, यूट्यूब से बहुत सारे और फ्री टूल फ्री चैनल है जो कि आपको हेल्प करेगा during starting your career in cyber security.
और एक्सेल आपको आना चाहिए to maintain vulnerability management, to maintain whatever what are the vulnerability you people are find, how to report to the client, how to close them, you should be learn about this thing. So आपको एक्सेल भी आना चाहिए। And Nessus Qualys Guard is must for vulnerability assessment for network और वेब एप्लीकेशन, इट्स फाइन। और आपको मैनुअली ऑटोमेशन दोनों आना चाहिए। ऐसा नहीं आपको टूल ओरिएंटेड होके बैठ जाना है तो वो आप ज़्यादा टिक नहीं पाएंगे, किधर भी आके फंस जाएंगे। तो इसीलिए आपको बहुत ऑटोमेशन और मैनुअल आना चाहिए। और उसके साथ साथ कुछ एडवांस टेक्नोलॉजी आ गया, जैसे कि C R T P, C R T, red teaming, C R T O, certified red team operator, certified red team professional, certified red team expert, certified red team manager. These are the some uh, certification for the red teaming if you're trying to find a job of red teaming. So red teaming जो वो जो भी करेगा उसको बेसिक cyber security पता होना चाहिए और थोड़ा सीनियर होना चाहिए इस फील्ड में, दो तीन साल कम से कम काम करना चाहिए, तभी जाकर रेड टीमिंग आप जा सकते हो। और रेड टीमिंग में अगर जाने के बाद भी आ, काम ख़त्म नहीं होता, उससे भी और भी चीज़ें आपको ये करना होता है, जैसे कि मैनेजर बनने के लिए और कुछ एडिशनल सी एस एस पी जैसे C I S A, CISA, कि chief information security professional, chief information security auditor, chief information security manager. So I S C square, I S C, I S C square is help for you for those certification. So if people are like find a uh, for know about all about this thing, uh, you should visit I S square dot O R G. ये आपको हेल्प करेगा। सीसा, C S S P, सीसा और cyber security नॉर्मल सर्टिफिकेशन जो सर्टिफिकेट cyber security होता है, सी सी एग्जामिनेशन भी दे सकते हो, उसके बाद एडवांस भी जा सकते हो। तो मैंने कुछ डोमेन के बारे में आपको बताया, cyber security ऑल अबाउट। कुछ चीज़ें मैंने छोड़ दिया, कुछ चीज़ें मैंने बताया। Thank you very much for your time और इसको ज़रूर इम्प्लीमेंट कीजिए। Thank you very much.